स्वागत आप सभी का दोस्तों मेरे चैनल प्रोग्रामिंग इतने तिन में आज की इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ जो कि CBSC की तरफ से आपको नहीं दी गई है अभी तक किसी भी पोर्टल पर ऐसा नोटिफाई नहीं करा गया है तो क्योंकि इन्फॉर्मेशन कहीं पर भी मेंशन नहीं है इसलिए मैंने इस छोटे से वीडियो को बनाया ताकि मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे पाऊं तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि CBSC की जो ट्रेनिंग वेबसाइट है जहां से आपको CBSC की फ्री वर्क्शॉप में रेइस्टर कर सकते हैं करने का ट्राय करा तो मैंने यह देखा कि मैं पाँच वर्क्शॉप में रेइस्टर हो चुका हूँ तो यह मैं आपको मेरा डेश्बोर्ड दिखा रहा हूँ ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो देखिए यह मेरा डेश्बोर्ड है यहाँ पर देखिए 27-8-2021, 24-8-2021 उसके बाद 10-8-2021, 16-8-2021 और 17-8-2021 यहाँ पर मैंने अगस्ट मन्त के लिए 5 वर्क्शॉप को रेइस्टर कर लिया है जैसे मैं यहाँ पर final confirmation पाया तो देखिए मुझे यहाँ पर यह message मिला है Note, participant is already registered for 5 free sessions in the month of selected program So further registration cannot be done for free session for that month कि CBSC ने हर एक participant को 2 free session की जगे अब next month से 5 free sessions देना start कर दिया है इसका मतलब आप 5 free workshop में register कर सकते हैं जो कि आप पहले सिफ 2 free workshop में register कर पा रहे थे So आज के वीडियो से इसी information के लिए है कि जिन लोगों को शायद नहीं पता होगा कि हम 2 workshop में free में register कर पा रहे थे और अब उसका जो number है वो increase करके 5 कर दिया गया है So आप हर एक मन्त में 5 free workshop को register कर सकते हैं क्योंकि CBSी बोलता है कि आपको 5 गंटे की workshop पूरे साल के अंदर complete करनी है So आप किसी भी मन्त के अंदर 5 free workshop को register करके उस target को achieve कर सकते हैं So दोस्तों अगर यह information आपको पसंद आई हो So इस video को ज़रूर like करिए इसे share करिए इसे अपने colleague teachers के साथ में share करिए जादा से जादा share करिए ताकि जादा से जादा लोगों को इस information के बारे में पता चले और वो free workshops को register कर पाएं next month के लिए और चैनल को subscribe नहीं करा तो चैनल को subscribe करिए फिर मिलेंगे एक नए video एक नए topic के साथ में अब तक के लिए stay safe